मेरी फुलवारी में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम फिर एक नए वीडियो के साथ मिल रहे हैं। आज का जो मेरा वीडियो होगा, आप सामने मेरे जो पौधा देख रहे हैं, ये गोम्फ्रेना का प्लांट है। ये गर्मियों का बहुत ही अच्छा प्लांट है। तो दोस्तों, आज का जो वीडियो है इसी गोम्फ्रो गोम्फ्रेना प्लांट पे होगा और इसकी कैसे केयर की जाए, क्या इसकी ज़रूरतें हैं, इस सारी बातों को इस वीडियो में रखा जाएगा। तो आप देखिए, जो सामने ये पेड़ लगा है, ये गोम्फ्रेना का पेड़ है और ये पौधा बहुत ज़्यादा हाइट में नहीं जाता है, छोटा ही रहता है और झाड़ी नुमा होता है। इसको अगर एक पॉट में कई कई पौधे लगा दिए जाएं तो ये गमले को पूरा भर देता है और बिल्कुल झाड़ी के रूप में इसके फ्लावरिंग होती है। दोस्तों, आप इनके फूलों को देखिए, ये देखिए, आप अगर आप फूल देखिए इसके, तो फूल ये पर्पल कलर का फूल है और इसके अंदर वाइट रंग के छोटे-छोटे शेड रहते हैं, तो असली फूल वही होते हैं। तो ये जो कलरफुल फूल है ये बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में लगते हैं, बहुत ही तादाद में ये फूल होते हैं। तो गर्मियों के सीज़न में क्योंकि हमारे गार्डन में फूलों की कमी हो जाती है, सर्दियों में जितने फ्लावर लगते हैं गार्डन में उतने गर्मियों में उतने ऑप्शन होते नहीं हैं। तो हमारा ये जो प्लांट है वो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है गर्मियों के लिए। आप इसके अगर दो चार गमले बनाकर भी रख देंगे तो आपके गार्डन में इस तरीके से फूलों की कमी नहीं होगी। और इन फूलों की खास बात है कि देखिए, ये जो फूल हैं ये एकदम छोटे-छोटे बटन की तरह फूल होते हैं और इनकी जो लाइफ होती है वो बहुत ही लंबी होती है। ये फूल 20 से 25 दिनों तक इसी तरीके से पौधे में लगे रहते हैं, उसके बाद ये धीरे-धीरे सूखते हैं। आप देखिए, इस ये जो फूल है काफ़ी दिनों से लगा हुआ था और इस तरीके से कुछ ये फूल सूख जाते हैं। तो धीरे-धीरे जब ये पूरा सूख जाएगा तो इससे सीड निकल आएगा और हम इससे नया पौधा बना सकते हैं। इस पौधे को अगर तैयार करने की बात देखें तो ये पौधा बहुत जल्दी से तैयार हो जाता है, बहुत जल्दी ये बीजों से ग्रो हो जाता है। एक बार इसे आप अगर नर्सरी से परचेज़ कर लेंगे तो फिर आपको दोबारा ख़रीदने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि इसके जो बीज हैं इसी में रेडी होते रहेंगे। और आप इन बीजों को देखिए लिए इस आ, मैं आपको दिखाती हूँ, इस तरीके से कुछ ये बीज पूरी तरीके से सूख जाता है। तो इन बीजों को आप इकट्ठे करने की भी ज़रूरत नहीं है, ऐसे गमले की मिट्टी में आप डालते चले जाइए तो आपके नए नए पौधे निकलते रहेंगे। तो पुराना जो पौधा हो जाए तो उसको आप हटाकर जो नए पौधे आपने लगाए हैं उससे आप उसे रिप्लेस कर सकते हैं। इन पौधों में कोई बहुत ही ज़्यादा अलग तरीके की मिट्टी बनाने की ज़रूरत नहीं है, ये साधारण सी मिट्टी में भी ये पौधा बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है। आप इसमें थोड़ा सा गोबर की खाद और मिट्टी मिलाकर पौधे को लगा दीजिए, पौधा बहुत अच्छा सरवाइव करेगा और बहुत अच्छा चलता रहेगा। बहुत ही कम केयर में ये पौधा चलता है, बल्कि इसमें कोई केयर करने की ज़रूरत नहीं होती है। मैं इसको हमेशा पानी ही देती रहती हूँ और मिट्टी में थोड़ा बहुत गोबर वगैरह अगर मिला दिया है तो अलग से इसे खाद देने की कोई ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, इसकी जो सन की रिक्वायरमेंट है ये बहुत ज़्यादा है, क्योंकि गर्मी का फ्लावरिंग प्लांट है, इसको खुली धूप की ज़रूरत होती है। तो आपके गार्डन के जिस हिस्से में पूरी धूप आती हो, छः सात घंटे की धूप आती हो, आप उस पौधे को उस तरफ रखिए तो आप देखेंगे इसमें बहुत ही ज़्यादा फ्लावरिंग होगी। और पानी देने की जहाँ तक बात है तो इस पौधे में आप ज़्यादा पानी मत दीजिए, जितना इसके मिट्टी में नमी बनी रहे इसका ध्यान रखिए कि थोड़ी मॉइस्चर जो है मिट्टी में बना रहे, उतना ही आप इसको पानी दीजिए, क्योंकि ज़्यादा पानी से ये गलने लगता है। मैं आपको अपना एक पौधा दिखाती हूँ गोम्फ्रेना का। देखिए <clears throat> ये प्लास्टिक का है, ये पानी होल्ड कर लेता था, इसके छेद भी थोड़े बंद थे, तो इसमें पानी ओवर वाटरिंग हो गई है। तो देखिए पौधा इस तरीके से सूख जाता है, मर जाता है। तो आप ये ज़रूर ध्यान रखिए कि ज़्यादा पानी मत दीजिए, नहीं तो पौधा इस तरीके से सूख जाता है। और बाकी ये अगर नमी केवल मिट्टी की बनी रहेगी तो ये आराम से चलता रहेगा। तो दोस्तों जैसे ही फूल जो है इसमें पिंचिंग की भी ज़रूरत पड़ती है, जैसे जैसे ये फूल स्पेंट होते जाते हैं, सूखते जाते हैं, तो आपको बीज के लिए जितना चाहिए उतने आप दो चार छः जो भी आप रखना चाहते हैं सीड पॉट के लिए वो उतना रख लीजिए। और बाकी आप इनको हटाते रहिए, इनको पिंच करते रहिए। तो जितना आप इसमें पिंचिंग करेंगे उतनी अधिक इसमें जो है अधिक से अधिक ब्रांच बनेंगी, और जितनी अधिक ब्रांच बनेंगी तो फ्लावरिंग भी दोस्तों उतनी ज़्यादा होगी। और इसके शेप को भी मेंटेन करने के लिए आप बीच-बीच में इसकी कटाई छटाई करते रहें, तो इससे ब्रांच बहुत अधिक बढ़ेगी और बहुत अधिक फूल लगेंगे। तो दोस्तों आप इस पौधे को गर्मियों में अपने यहाँ ज़रूर लगाइए, चार छः आप प्लांटर लगा दीजिए तो जगह-जगह, तो आपके फूल हमेशा बने रहेंगे और फूल ये लंबे समय तक चलते हैं, तो आपका गार्डन भी फूलों से भरा रहेगा। अब इस वीडियो को यहीं समाप्त करती हूँ। आपको अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। अब अगले वीडियो में फिर किसी टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।